Hello friends, welcome to Sunita's kitchen. आज मैं mili cake की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसे kalakand भी कहा जाता है। इसे कभी भी बना सकते हैं, कोई भी फेस्टिवल बना सकते हैं आप। वैसे तो अच्छे दूध से बनता है, पर मैं यहाँ पे फटे हुए दूध के mili cake बना रही हूँ। तो आइए देख लेते हैं हमें किन किन सामग्री की आवश्यकता है। इसे बनाने के लिए सिर्फ दो चीज़ों की आवश्यकता है। दूध जो कि मैंने एक लीटर लिया है, चीनी चार पाँच स्पून। ये दूध फट गया है, इसमें थोड़ा सा नींबू और डालेंगे ताकि जो दूध है वो और अच्छे से फट जाए। बहुत बारीक बारीक इसमें फटे हुए दूध बहुत बारीक नज़र आए, मोटा ना हो। नींबू का रस मिला करके अच्छे से चला लें और high flam पे उबालें। हर चार पाँच मिनट में दूध को चलाएं। हर तीन चार मिनट में लगातार चलाते रहें ताकि तले से ना लगे। और high flam पे उबालने से ये होगा कि जो दूध फटा है वो बहुत ही बारीक बारीक नज़र आएगा, जैसे कि mili cake के लिए परफेक्ट चाहिए। अगर दूध फट जाए तो उसे फेंके ना, क्योंकि दूध से बहुत सारी सामग्री बन सकती है। मैंने अपने चैनल पर भी फटे दूध से कुछ रेसिपी बनाए हुए हैं और इसी तरह से आज फटे हुए दूध से मैं mili cake बना रही हूँ। अब वन फोर्थ रह गया है, इसमें अब चीनी डालेंगे। चार स्पून के करीब चीनी लिया है। लगातार चलाते हुए मिक्स करें। ये देखिए पानी सूख चुका है। इसे पाँच छः मिनट तक और इसी तरह से चलाते हुए पकाएंगे। ध्यान रहे कहीं भी चलाना ना रुके, नहीं तो तले में लग सकता है। जब पानी सूख जाए तो गैस का फ्लेम मीडियम कर दें। इसी तरह से लगातार चलाते रहें, क्योंकि हमें इसका कलर थोड़ा गोल्डन ब्राउन चाहिए। जब तक कि गोल्डन ब्राउन ना आ जाए तब तक हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। उससे mili cake का लुक बहुत ही अच्छा आएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। अब बिल्कुल अच्छे तरह से पानी सूख गया है और गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब गैस को ऑफ कर देंगे और एक प्लेट में हल्का घी लगा लेंगे। हमने एक प्लेट में घी लगा लिया है। अब इसमें तैयार milk केक को रखेंगे, क्योंकि हमें कटिंग करनी है तो इस तरह से प्लेट में निकाल लें और पलटे या फिर स्पून की सहायता से इस तरह से दबा लें।
अब रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने के लिए रख दें। हल्का ठंडा हो जाए तो नाइफ़ की सहायता से काट लें। आप अपने मनपसंद आकार दे सकते हैं। अब इसे एक प्लेट में निकालिए और सर्व कीजिए। आप इसे फ्रिज में रख करके पाँच से छः दिन तक खा सकते हैं। तो देखा आपने फटे हुए दूध से mili cake बनाना कितना इजी है। वैसे तो अच्छे ताज़ा दूध से भी mili cake बनता है, पर मैं यहाँ पे फटे हुए दूध से मैंने बनाकर आपको दिखाया है। आप भी अपने घर पे इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और आपकी रेसिपी कैसी बनी है ये मुझे कमेंट में बताएँ। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल Sunita's Kitchen को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि इसी तरह की मेरे आगे आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके।